26 जनवरी की झांकियों में पंजाब की झांकी इस बार देखने को नहीं मिलेगी। मुख्यमंत्री bhagwant mann ने इसकी जानकारी दी। हमारे साथ बातचीत करने के लिए पंजाब के वित्त मंत्री harpal singh cheema है। चीमा साहब, मुख्यमंत्री bhagwant mann जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस उन्होंने की और कहा कि इस बार की जो झांकियां हम दिल्ली में देखते हैं, जहां पर पंजाब की झांकी हर बार एक नए रूप में, एक नए मॉडल में देखने को मिलती थी, इस बार कहीं ना कहीं वो झांकी उस परेड में शामिल नहीं होगी। किस तरह से देखते हैं इस फैसले को?
देखिए, मैं समझता हूँ एक बहुत बड़ा अपमान बीजेपी की सरकार ने, सेंटर सरकार ने हमारे शहीदों का किया है। राजगुरु सुखदेव जी, भगत सिंह ने देश को आज़ाद करवाने में अपनी जानें कुर्बान कर दी, अपनी शहादत दे दी, वो इस दुनिया से चले गए और देश को आज़ाद करवाने के लिए उन्होंने बहुत लंबी लड़ाई लड़ी। पर लेकिन बीजेपी ने आज जो हमारी झांकी थी वो भगत सिंह के रोल को दर्शाती थी। राजगुरु सुखदेव सिंह ने, भगत सिंह ने कैसे फांसी का फंदे को गले में डाला, कैसे देश के लिए शहीद हो गए, ऐसा हम संदेश देने की एक झांकी तैयार की थी। और मैं समझता हूँ आज बीजेपी ने उसको छब्बीस जनवरी शामिल ना करके ये ऐसा किया कि बीजेपी जो है पंजाब को नफरत करती है, पंजाब के शहीदों को नफरत करती है और देश के शहीदों को नफरत करती है और देश से नफरत करती है। ऐसा आज संदेश जो है बीजेपी की सरकार ने दिया है।
लगातार हम देख रहे हैं कि 2020 के बाद पंजाब की झांकी जो है वो 26 जनवरी के मौके पर नहीं दिख रही है। इस बार दिल्ली भी नहीं है, पंजाब भी नहीं है, तो क्या लग रहा है कि विपक्ष की जो राज्य हैं उन्हीं राज्यों की झांकियों को कम किया जा रहा है? क्योंकि जिस तरह से सीएम ने आरोप लगाया कि 90% जो स्टेट हैं वो बीजेपी शासित राज्य हैं।
बिल्कुल, जहाँ जहाँ बीजेपी की स्टेट में राज सरकार बनी हुई है, जहाँ जहाँ भी सरकारें उनकी बनी हुई है, उन सरकारों को दिखाया जा रहा है। जहाँ विपक्ष की सरकारें बनी हुई है उनको एक सोची समझी साजिश के तहत, एक षड्यंत्र के तहत मैं समझता हूँ उनकी झांकियाँ काटी जा रही है, उनको छब्बीस जनवरी परेड से दूर किया जा रहा है। सो ऐसा मैं समझता हूँ ये लोकतंत्र के लिए बहुत बड़ा खतरा है। आज बीजेपी से देश को खतरा है, देश के लोकतंत्र को खतरा है। देखने में तो भारत देश एक बहुत बड़ा लोकतांत्रिक देश है, एक बहुत बड़ा संसार में माना जाता है कि सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश भारत है, पर लेकिन इस लोकतंत्र के देश में मैं समझता हूँ बीजेपी लोकतंत्र की हत्या कर रही है और लोकतंत्र में जो कदरें कीमतें हैं, जो वैल्यूज़ हैं, उनको ख़त्म करने का काम बीजेपी कर रही है। सो मैं समझता ऐसा नहीं होना चाहिए। पंजाब को तुरंत अलाउ करना चाहिए, दिल्ली की झांकी को अलाउ करना चाहिए और अन्य राज्यों की जो विपक्ष के राज है, मैं समझता हूँ उनको पहल के आधार पर उनको फर्स्टली उनको उनकी झांकियों को जो है छब्बीस जनवरी परेड में शामिल करना चाहिए। ऐसा मैं समझता हूँ बीजेपी अपना एक बहुत छोटी एक बहुत छोटी सोच का प्रदर्शन जो है वो बीजेपी कर रही है।
आ, दो मॉडल आप लोगों ने केंद्र के सामने रखा था, एक में शहीदी को दिखाया गया और दूसरी में स्त्री शक्ति को दिखाया गया। तो कहीं ना कहीं आ, ये जो दो मॉडल्स है एक रिप्रेजेंटेशन था। आपको लग रहा है कि उस रिप्रेजेंटेशन को दरकिनार किया गया।
देखिए, जब देश आज़ाद हो रहा था लगभग ninety five percent ninety five percent कुर्बानियाँ किसकी थी? पंजाबियों की थी, बंगालियों की थी या और अन्य राज्यों के लोगों की थी, पर लेकिन सबसे ज़्यादा कुर्बानियाँ पंजाब के लोगों की थी। और ये पंजाब का इतिहास है, एक पंजाब का बहुत बड़ा गौरव है कि पंजाब के लोग सरहद पे लड़ते हैं। जो जो मैं समझता हूँ देश के दुश्मन हैं, दुश्मनों से साथ जो है पंजाब के लोग लड़ते हैं और सरहद पे पंजाब के लोग राखी करते हैं, तो उनकी झांकी को रोकना मैं समझता हूँ बहुत बड़ा हमारे शहीदों का अपमान बीजेपी ने किया है और देश के लोग, पंजाब के लोग कभी माफ़ नहीं करेंगे। और मैं पंजाब की बीजेपी वालों से पूछना चाहता हूँ, क्या आप अकेले मोदी की झांकी दिखाओगे?
हम्म।
आप पंजाब के लिए कुछ भी नहीं बोलोगे? जो पंजाब की इनकी लीडरशिप है उनके मैं प्रधान जी से पूछना चाहता हूँ, थोड़ी बहुत ही शर्म करो, पंजाब के पक्ष में खड़ जाओ, पंजाब के लोग आपको कभी माफ नहीं करेंगे। आपने सब कुछ काट दिया पंजाब का।
हम्म।
आप आने वाले समय में एक तरफ लोगों के बीच में जाएंगे कि हमने हमें वोट दो मोदी के, अकेली मोदी की झांकी नहीं चलेगी। ये देश सूरवीरों का देश है, ये देश कुर्बानियों का देश है, ये देश सभी राज्यों ने मिलकर बनाया गया, बनाया हुआ देश है, ये अकेला बीजेपी का देश नहीं है। सो मैं समझता हूँ बीजेपी को ऐसा ऐसा घटिया जो उसने हथकंडा अपनाया है, इसको वापस लेना चाहिए।
आ, जो झांकियां बनी हुई है पंजाब की, मुख्यमंत्री ने कहा कि 26 जनवरी के दिन पंजाब में जहां भी स्टेट का जो प्रोग्राम होगा वहां उसको लाया जाएगा और वो दिखाया जाएगा कि पंजाब ने क्या बनाया है और पंजाब का जो इतिहास है उन झांकियों के जरिए दिया दिखाया जाएगा। तो क्या लगता है कि पूरे स्टेट में भी आप लोग इस तरह करेंगे आप लोग?
बिल्कुल, हमारे माननीय मुख्यमंत्री साहब ने ड्यूटी लगाई है कि जहां पूरे पंजाब में हम 26 जनवरी परेड में जितनी भी हमारी ऐतिहासिक जो हमारी जितनी भी हिस्टोरिकली झांकियां हैं उनको हम बिल्कुल प्रेजेंट करेंगे और पूरे पंजाब में लेके जाएंगे। और पंजाब वैसे भी इतिहास को जानता है, पंजाब का बच्चा बच्चा भगत सिंह को जानता है, पंजाब का बच्चा बच्चा राजगुरु सुखदेव जी को जानता है, पंजाब को पता है कि कैसे पंजाब में वुमेन एम्पावरमेंट हो रही है। पर लेकिन हमारा इतिहास को बार बार हमारे बच्चों को, आने वाली पीढ़ी को दिखाना ये हमारा फर्ज है, हमारी ड्यूटी है। बिल्कुल हम इस ड्यूटी को निभाएंगे। पर मैं समझता हूँ दूसरी तरफ बीजेपी ने जो काम किया बहुत ही घटिया काम किया है और पंजाब की उनकी लीडरशिप को मैं समझता हूँ चाहिए कि अभी जाके मोदी साहब से बात करके ये झांकी को दोबारा पंजाब की पंजाब की झांकी को छब्बीस जनवरी परेड में शामिल करना चाहिए।
ठीक है, धन्यवाद। तो ये harpal singh cheema थे जिन्होंने साफ तौर पर कहा कि केंद्र कहीं ना कहीं पंजाब से सौतेला व्यवहार जो है वो कर रही है और जानबूझ के जो पंजाब की झांकी है उसे परेड में शामिल नहीं किया गया और पंजाब की जनता जो है वो इसका जवाब जरूर देगी। चंडीगढ़ से कैमरा पर्सन अजय राणा के साथ अमित पांडे, news 24।